Hello everyone, welcome back to Ssc mathon ask your doubt series का ये क्वेश्चन गोविंद कुमार के तरफ से भेजे गए हैं। आप भी अपना डाउट भेज सकते हो कहाँ पे, exam portal sscmathon at the rate of Gmail dot com. ठीक है, आप अगर ये क्वेश्चन को देखोगे तो इसमें कुछ भी नहीं है लगेगा, ठीक है, लेकिन हालांकि आपको डाउट है तो आप सोचो किस तरीके से इस डाउट को निकाल सकते हो। ये मुझे भेजने से पहले भी आप निकाल सकते थे। कैसे? हमने ssc mathon में टाइम एंड वर्क के लगभग लगभग 361 Ssc cgl का प्रीवियस ईयर का जितना सारा क्वेश्चन था उसको प्लेलिस्ट के तौर पे आपको दिया हुआ है। आप जाके एक बार चेक कर लेना, वहाँ पे बहुत सारा क्वेश्चन है जिससे आपको डाउट क्लियर हो जाए। यहाँ पे थोड़ा सा समझ लेते पहले क्वेश्चन कि 30 दिनों में एक कार्य 35 श्रमिक के द्वारा पूरा किया जा सकता था, जा सकता है। यदि प्रत्येक 10 दिन में 5 श्रमिक कार्य छोड़, छोड़ देते हैं तो वह कार्य कितना दिन में पूरा होगा। ठीक है, तो ये जो काम है हम लोग क्या समझते हैं कि 30 दिन में 35 आदमी मिलके काम करता है, तो कितना मेन डे का काम था सर, 30 इंटू पैंतीस बराबर तीन पाँच जीरो, तीन पाँच पंद्रह, कैरी फॉरवर्ड वन, तीन तीन नौ एकम दस, तो one zero five zero main day का काम था। ठीक है, 30 दिन में 35 आदमी का काम तो कितना, कितना दिन का था सर, पैंतीस तिया एक सौ पाँच होता है, तो one zero five zero main day का काम था। अब देखो हर एक 10 दिन में 5 श्रमिक छोड़ के चल जाते हैं। ठीक है, हर एक 10 दिन में 5 श्रमिक छोड़, तो पहला वाला जो 10 दिन है, 10 दिन के बाद तो पहला वाला 10 दिन क्या 30 श्रमिक, सॉरी thirty five, thirty five main ही काम करेगा? हाँ सर, तो ध्यान से देखना, 35 मेन पहला, पहले वाला 10 दिन कितना काम करता है सर, 350 मेन डे का काम करता है। फिर लास्ट उसके बाद कितना काम करेगा सर, उसके बाद 30 जन मिलके काम करेगा। फिर कितना दिन के लिए, फिर 10 दिन के लिए काम करेगा, तो तीन कितना काम होगा सर, 300 होगा। फिर कितना जने काम करेगा सर, फिर 25 जन काम करेगा, कितना दिन के लिए, 10 जन के, 10 दिन के लिए, तो कितना हो जाएगा सर, 250 मेन डे का। अब फिर देखिए सर, फिर 20 जन आएगा, फिर कितना दिन के लिए, 10 दिन के लिए काम करेगा, तो 200 मेन डे हो जाएगा। देखो जोड़ने का कोशिश करता है, कितना आता है, पचास पचास सौ आ गया, जीरो जीरो वन आ गया, तीन तीन छः सात आठ नौ दस एकम ग्यारह, ठीक है, ग्यारह सौ आ गया। क्या लास्ट वाला हम लोग जोड़ सकते हैं? नहीं। देखो मेन डे का काम ही था, दस, दस पचास का काम था, हमने वहाँ पे ग्यारह सौ का काम कर, करवा लिए, कभी पॉसिबल नहीं है, वो लोग करेगा भी नहीं, तो हम लोग लास्ट वाला रो को निकाल देते हैं। ठीक है, ये कैसे दिखा, दिखेगा आपको कि कितना तक जाना है, आपको जोड़ के ही जाना पड़ेगा, यही इसका शॉर्ट ट्रिक्स है। ठीक है, तो यहाँ से तीस, तो टोटल कितना हो रहा है सर, पच-, पच्चीस, पाँच पाँच दस, तो इधर हो गया ज़ीरो, और इधर कितना हुआ तीन तीन छः सात आठ एकम नौ, तो नौ सौ दिन, नौ सौ मेन डे का काम हो गया। अब बचा कितना हुआ सर, एक सौ पचास मेन डे का काम बचा हुआ है। अब कितना जने काम कर रहा है सर, बीस जने काम कर रहे हैं। ठीक है, ध्यान से देखना, बीस जने काम कर रहे हैं, एक सौ पचास मेन डे का कितना काम कितना दिन में कर लेगा सर, साढ़े सात दिन में कर लेगा। ठीक है, तो यहाँ पे कितना दिन लगा, देखो दस दिन यहाँ पे लगा, दस दिन यहाँ पे लगा, दस दिन यहाँ पे लगा, तो तीस दिन और साढ़े सात, तो सैंतीस बटा एक, one raise to the power two दिन लगेगा। ठीक है सर, इतना दिन में काम खत्म हो जाएगा।
जैसे ही ये क्वेश्चन को आप दूसरे तरीके से या फिर एफिशिएंसी से करने जाओगे, ये क्वेश्चन बहुत लेंदी हो जाता है। सब इसमें भी एफिशिएंसी का क्वेश्चन ही था। हम लोगों ने क्या किया, एक आदमी का एक एफिशिएंसी ले लिए, ठीक है, एक एक आदमी का एक एफिशिएंसी ले लिया, तो पैंतीस जन का एफिशिएंसी कितना हुआ सर, पैंतीस हुआ। अब देखो तीस दिन में उसी पैंतीस आदमी वाला, मतलब पैंतीस एफिशिएंसी वाला आदमी कितना काम करेगा सर, हज़ार पचास एफिशिएंसी का काम होगा। अगर हज़ार पचास एफिशिएंसी में से हम लोग घटाना स्टार्ट करते कि पैंतीस जन पहले दस दिन काम किया तो कितना हो रहा है सर, पैंतीस इंटू दस मतलब तीन सौ पचास मेंढे का काम हो गया, मतलब तीन सौ पचास एफिशिएंसी का काम हो गया। उसके बाद देखो पांच श्रमिक हमेशा क्या कार्य छोड़ के चल जाते हैं, ठीक है, तो का, कार्य छोड़ देते हैं, तो कितना कार्य छोड़ा, पाँच जन छोड़ा। अब कितना बचा हुआ है सर, तीस जन बचा हुआ है। अभी अभी के लिए कितना बचा हुआ है, तीस जन बचा हुआ है। क्या ये तीस जन दस दिन तक काम करेगा? हाँ, दस दिन तक शांत है, उसके बाद पाँच जन छोड़ के चल जाएगा। तो दस दिन तक काम किया तो तीन सौ काम हो गया। अब देखो छः सौ पचास हो गया। फिर पच्चीस जन आया, फिर दस दिन तक काम किया, कितना हुआ सर, ढाई सौ हो गया। तो वै वैसे ही हम लोगों को जोड़ ले जोड़ के चेक करना पड़ेगा कितना दिन का काम हो गया, ठीक है, कितना मेन डेज का या फिर कितना एफिशिएंसी काम हो गया। देखो 900 एफिशिएंसी आ गया। अगर 900 एफिशिएंसी आ जा रहा है मतलब 1050 में से बचा हुआ एफिशिएंसी कितना है सर, 900 एफिशिएंसी मतलब 150 एफिशिएंसी बचा हुआ है। क्या इस बार जो स्लॉट आएगा वो 20 जन का स्लॉट आएगा? हाँ सर, 20 जन का स्लॉट आएगा। तो 20 जन वही 150 मेन डे कितना दिन में करेगा सर, साढ़े सात दिन में कर लेगा। तो thirty seven raise to the power one by two days में टोटल काम हो जाएगा। ठीक है sir, okay, thank you, bye bye, stay tuned for the next class.